साथियों, एक बार फिर से मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मैं आपको, आपके लिए एक waterproofing का वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें मैं ये दिखाया हूँ कि waterproofing कहाँ कहाँ पे किया जाता है, उसके क्या फ़ायदे होते हैं और कब किया जाता है। सबसे पहले ये देखिए, नया कंस्ट्रक्शन हुआ है। नया कंस्ट्रक्शन में किचन का काम किया गया है। किचन में waterproofing का काम किया गया है। प्लम्बिंग का वर्क हो गया है और पीसीसी होने से पहले इसमें टोटल फाइबर मेश लगा के पॉलीमर का इस्तेमाल करके वाटरप्रूफ कर दिया गया है। इससे ये बेनिफिट होगा कि जब भी इसमें पानी वगैरह का काम किया होगा, जब भी आप पानी का इस्तेमाल करेंगे तो उससे सीलन सीपेज आपके घर में नहीं बनेगा, जिससे आपकी वाल वगैरह ख़राब नहीं होगी। पेंट का फूलना, पपड़ी बनना, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा देखा जाता है। और जब ये सब चीज़ शुरू हो जाती है घर में तो कहीं ना कहीं घर को जल्दी से ख़राब करने लगती हैं और भद्दा भी दिखने लगता है। दूसरा ये है छत की सीलिंग। छत के सीलिंग में कई बार क्या होता है कि सीपेज आने लगता है, आपके जो है लिंटर से सीलिंग में सीपेज आता है, बहुत ज़्यादा आपको परेशान करता है। तरह तरह का ट्रीटमेंट आप करते हैं, नहीं सही होता है तो यहाँ भी waterproofing का काम किया जाता है। ऐसी आपकी समस्या है तो उस पर पूरे छत पे सेवन लेयर की waterproofing करा दें, जैसा कि आपको मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ। ये ब्लैक ब्लैक आप देख रहे हैं लिक्विड रबर है, ये फाइबर है। लिक्विड रबर के साथ में फाइबर लगाया गया है। टोटल सेवन लेयर पे यहाँ पे काम किया गया है। छत के ऊपर आप ये ट्रीटमेंट करा देंगे तो सीलन सीपेज आपके घर में नहीं जाएगा। जो जब सीलन सीपेज आपके घर में नहीं जाएगा तो वहाँ पे जो है आपका घर जो भी पीछे दिखाया था सीलिंग में सीपेज बनना, दाग धब्बा आ जाना पानी का, वो सब चीज़ें नहीं होगी। इसका प्रोसेस मैं बता दूं कि सबसे पहले पूरे छत को क्लीन किया जाता है। जब छत क्लीन हो जाता है उसके बाद पॉलीमर का प्राइमर दिया जाता है और उसी पॉलीमर में सीमेंट को मिक्स करके पूरे छत पर पेस्ट किया जाता है। जब सीमेंट का पेस्ट सूख जाता है उसके बाद क्या किया जाता है कि इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है। इलास्टोमेरिक में ग्लास फाइबर का इस्तेमाल करके लिक्विड रबर की कोटिंग की जाती है। ग्लास फाइबर में ये काम होता है इसका कि एक जालीनुमा एक तरफ से होता है, ये ग्लास का फाइबर बना होता है जिसको जाली बोल जैसा लगता है, जाली बोल सकते हैं ग्लास और फाइबर का। तो इसका ये काम होता है कि ये केमिकल की पकड़ को मजबूत रखता है और छत पे जो क्रैक होते हैं उसको आगे नहीं बढ़ने देता और क्रैक भी नहीं आने देता है। काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेचेबल होता है, मजबूत होता है। तो लिक्विड रबर से इलास्टोमेरिक के तीन से चार कोटिंग की जाएगी और टोटल मिला के सेवन कोट हो जाएगा। कई बार आप क्या काम करते हैं कि दो से तीन चार कोट करा लेते हैं जो ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाता है। My dear friends, अगर waterproofing का असली जेन्युइन काम अगर आप करा लेंगे तो इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। दो से तीन कोट कराएंगे नॉर्मली तो देखिए चलता नहीं है और फिर बार बार आप परेशान रहते हैं। सेवन कोटिंग का जो सर्विस है कंपनी की पूरी दिल्ली और इंडिया में अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, उस पर कॉल करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं और चाहें तो अपने घर की भी waterproofing करा सकते हैं। एक घर के अंदर में छत, बालकनी, किचन, बाथरूम की waterproofing किया जाता है। इसको ज़रूर कराएं अपने घर के ऊपर, इससे क्रैक वगैरह भी नहीं आता है और सीलन सीपेज भी नहीं आता।